दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पे। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरे टेलीग्राम चैनल एक्सेस कर सकते हैं aman sir wifistudy, तो आपको मेरी फ्री क्लासेस मिल सके। जैसे कि मैं आज आपको थ्री पी एम पर एक स्पेशल सेशन कराने वाला हूँ, उसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और सुबह की क्लासेस का भी लिंक आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। चलिए तो आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज है 3 दिसंबर। आज के दिन ऑब्जर्व किया था वर्ल्ड डे ऑफ हैंडीकैप, जिसका दूसरा नाम है international day of person with disability. जितने भी पर्सन विद डिसेबिलिटी है उनको एक्सेप्ट करने का अवेयरनेस जो है इसमें रेज किया जाता है इस दिन। और जो इस बार का थीम है उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो 2021 का थीम है leadership and participation of person with disability for inclusive, accessible and sustainable post COVID nineteen world. तो डेफिनेटली ये थीम पे क्वेश्चन आ सकता है। आज का पहला सवाल देखिए, कौन सा स्टेट की पुलिस है जिसने लॉन्च किया है call your cop mobile app? तो ये नागालैंड पुलिस के द्वारा लॉन्च किया गया है। देखिए नागालैंड के जो डीजीपी हैं टी जोन, उनके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है कॉल your cop, ठीक है, मोबाइल ऐप। ये पुलिस हेडक्वार्टर कोहिमा में है नागालैंड के, जहां पर इसे लॉन्च किया गया। और ये एक तरीके से जो ऐप है, जितने भी ऐसे व्यक्ति जिनको रिक्वायरमेंट है क्विक एक्सेस विद the police, तो उनको इसका हेल्प बहुत ज़्यादा मिलने वाला है, इसका बहुत एडवांटेज मिलने वाला है। देखिए ऐप जो है डेवलप किया गया है Exlogix tech solution private limited है, इसके द्वारा ये डेवलप किया गया है। जितने भी सिटीजन हैं उन सभी को बेनिफिट होगा। अगर डिस्ट्रेस में है और they want to be in contact with police, तो वो क्विकली आप एक वन क्लिक से जो है एक्सेस कर सकते हैं। डेफिनेटली इस पूरे ऐप में बहुत सारे फीचर है, example directories, alert, tourist tips, ठीक है, S O S, nearest police station, search, जितना भी है ये सब आपको इसी में मिल जाएगा। और इस ऐप को गूगल स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है Android फ़ोन के लिए, और इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए देखिए दूसरा सवाल, राम कुमार रामनाथन जो है इनको इनके इनके द्वारा जो है अभी हाल फिलहाल में एक सिंगल टाइटल जीता गया, maiden challenger level single title. ये किस खेल से संबंधित है? तो ये खिलाड़ी जो है टेनिस से संबंधित है। देखिए ये जो खिलाड़ी हैं 27 वर्ष की इनका आयु है। इससे पहले ये 6 चैलेंजर फाइनल जो हैं हार चुके हैं, लेकिन इस बार इन्होंने बीट किया है रशिया को, ठीक है। 68 मिनट के इंटरवल में जो ये मैचेस हुए थे इसमें इंडिया के इस खिलाड़ी ने, ठीक है, राम कुमार रामनाथन जो हैं इनके द्वारा जीत हासिल की गई है, ठीक है। 12 साल के बाद ये जो है जीते हैं, क्योंकि इससे पहले जो 6 बार ये हारे हैं, ठीक है, एफर्ट्स किए हैं उसकी वजह से ही अभी ये इस मैडन में जीते हैं एटीपी 80, ठीक है, मनामा इवेंट में। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि इनका रैंक पूछा जा सकता है, तो इस समय है ना इनकी रैंक का ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, तो ध्यान रखिएगा इनके रैंक के बारे में। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। हाल फिलहाल में कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने रिलीज किया है 686 करोड़ और विद्या दीवान योजना? तो ये स्कीम जो है गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश की स्कीम है। देखिए पहली बात तो इस स्कीम के बारे में जान लेते हैं। जनगणना जो जगन्ना जो विद्या दीवान योजना है ये एजुकेशन असिस्टेंस स्कीम है एक तरीके से।
इस स्कीम के तहत जो आंध्र प्रदेश का एजुकेशन डिपार्टमेंट है, ठीक है, आंध्र प्रदेश के जितने भी पुअर स्टूडेंट हैं, गरीब बच्चे हैं, उन सभी को एजुकेशन प्रोवाइड कराने के लिए स्टूडेंट जो भी ITI, polytechnic, degree, engineering, medical courses pursue करना चाहते हैं उनको बेनिफिट मिलेंगे इसी स्कीम के अंतर्गत। अभी तक according to the chief minister announcement government ने 6250 या 60 करोड़ के आसपास स्पेंड कर दिए हैं, जिसका बेनिफिट 21 लाख के आसपास स्टूडेंट को जो है स्कीम से हुआ है। सिंस 2019 से इसको स्टार्ट किया गया। इसका पूरा एम क्वेश्चन में आ सकता है। इसका एम 100% लिटरेसी के साथ 100% ग्रेजुएट भी है, तो दोनों एम इसके टारगेटेबल है। तो एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखिए स्काई रूट एरोस्पेस जो है इन्होंने टेस्ट फायर किया इंडिया का पहला privately built cryogenic rocket engine, और इसका नाम क्या रखा है, धवन वन जो है इसका नाम रखा गया है। देखिए आप सभी जानते हैं स्पेस टेक, ये इंडिया का जो startup Skyroot aerospace space tech startup है, इन्होंने हाल फिलहाल में अनाउंस किया है कि इन्होंने सक्सेसफुली टेस्ट किया है धवन वन, जो कि इंडिया का पहला first privately developed fully cryogenic rocket engine है। ये engine two high performance rocket propellant पर वर्क कर रहा है। पहला है लिक्विड नेचुरल गैस और दूसरा है लिक्विड ऑक्सीजन बैलेंस LNG और LOX। और ये टेस्ट फायर कहाँ पे किया गया था? Solar industry India limited Nagpur में, वहाँ पे, ठीक है, ये टेस्ट कंडक्ट किया गया था। ठीक है, टेस्ट ने क्लियर डेमोन्स्ट्रेशन दिया है कि ये सक्सेसफुल रहे इसमें। ठीक है, अपर स्टेज जो है sky route orbital vehicle Vikram 2 का है, LNG का, तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। स्काई रूट ने इस पूरे क्रायोजेनिक इंजन का नाम धवन वन दिया है। आप सभी जानते हो कि धवन वन किस लिए नाम दिया है, क्योंकि एक ऑनर है इससे संबंधित, एमिनेंट इंडियन रॉकेट साइंटिस्ट थे हमारे देश के, ठीक है, कौन? Doctor Satish Dhawan ji. Important question आ सकता है। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन और, और कौन सा डिपार्टमेंट है जिन्होंने दोनों ने मिलकर जो है इंडिया ITU joint, ठीक है, साइबर ड्रिल बीस इक्कीस जो है लॉन्च किया है। तो ये इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के साथ डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने ज्वाइन किया है। तो ये दोनों हैं department of telecommunication and international telecommunication union जिन्होंने लॉन्च किया है, ठीक है, साइबर ड्रिल बीस इक्कीस। इसमें बहुत सारी एंटिटीज जो है पार्ट ले रही हैं जो cyber security network infrastructure operator से संबंधित हैं। ये चार दिन का वर्चुअल इवेंट है जो कि तीस नवंबर को स्टार्ट हुआ था और तीन दिसंबर तक रहेगा, ठीक है। और इसमें फोर इसमें एग्जैक्टली अगर आपसे पूछा तो फोर हंड्रेड पार्टिसिपेंट हैं जो कि इसी सेक्टर से संबंधित हैं। एग्जाम्पल के तौर पे power, insurance, finance, industry, academia, telecom, इन सबसे संबंधित जो है साइबर सिक्योरिटी को प्रमोट करने के लिए। देखिए इसमें जो इस समय director of ITU regional office के हैं, ठीक है, अत्सुको कोडू जो है, इनके द्वारा अनाउंसमेंट और भी चीज़ों की की गई, जैसे इंडिया का अचीवमेंट है, हाल फिलहाल में इंडिया टेंथ रैंक पे है अगर देखा जाए ITU global cyber security index को, और इंडिया के अचीवमेंट को देखते हुए साइबर सिक्योरिटी को प्रमोट करना और ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। पॉलिसी इसलिए बहुत सारी बनाई भी गई हैं अभी। चलिए देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी से पूछा जा सकता है, कौन से मिनिस्टर Minister of state of personnel है जिनके द्वारा लॉन्च किया गया unique face recognition technology for pensioners. तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? जितेंद्र सिंह जी के द्वारा लॉन्च किया गया। देखिए इससे पहले मैंने अभी एसबीआई का एक ठीक है क्वेश्चन कराया था, इसी से संबंधित था, ठीक है, यूनिक पेंशनर्स के लिए जो है लाइफ सर्टिफिकेट का। तो अब ये ठीक है कॉमनली घोषित कर दिया गया ministry of state and personnel Jitendra Singh ji के द्वारा कि एक यूनिक फेस रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी लाई गई है, ठीक है, जो कि एक तरीके से प्रूफ की तरह काम करेगी लाइफ सर्टिफिकेट की तरह, ठीक है। इससे इंश्योर रहेगा कि रिटायर जितने भी रिटायर्ड एल्डर सिटीजन है उनको जो है इजीनेस रहे अपना लाइफ सर्टिफिकेट एक्सेस करने में, ठीक है, क्योंकि आपको पता ही होगा लाइफ सर्टिफिकेट जो है सालाना अपडेट कराना मैंडेटरी है, अदरवाइज पेंशन नहीं मिल पाती है। तो ये इसलिए ये फैसिलिटी जो है प्रोवाइड की गई है और इससे जो है around six sixty eight lakh central government pensioner हैं जिनको, ठीक है, बेनिफिट हो सकता है, उसमें और भी बहुत सारे आएंगे। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन। सेकेंड दिसंबर को क्या सेलिब्रेट किया जाता है? देखिए इसका आंसर है नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे। इसको मैं कंप्लीट तरीके से एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहली बात तो ये जो डे ऑब्जर्व किया जाता है नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे दो दिसंबर को, ये एक तरीके से स्मरण की तरह है इसका भोपाल गैस ट्रेजेडी जो हुई थी, जिसमें बहुत सारे लोगों ने अपनी लाइफ जो है खोई थी, ठीक है, आप सभी जानते होंगे। ये जो भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में भी बता देता हूँ, ये दो दिसंबर और तीन दिसंबर के बीच 1984 में हुआ था। इसमें poisonous chemical gas methyl isocyanide leak हुई थी। एक पेस्टिसाइड प्लांट है Union Carbide India Limited Bhopal में था, इसमें से, और इस एक्सपोज की वजह से उस समय में, ठीक है, बहुत सारे 500 हज़ार के आसपास लोग पॉइजनस गैस से इम्पैक्ट हुए थे और अराउंड पच्चीस हज़ार लोगों की मृत्यु हुई थी उसमें। तो ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल डिजास्टर माना जाता है पूरी दुनिया में। तो इस वजह से इस पे national pollution control day observe किया जाता है। ऐसे भी देखा जाए तो इंडिया थर्टी पॉल्यूटेड सिटीज़ अगर पूरे वर्ल्ड में देखें तो उसमें ट्वेंटी फर्स्ट है out of thirty polluted city जो कि पॉल्यूशन से बहुत ज़्यादा जूझ रही है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। देखिए गॉफ्री जॉनसन जो है इनका निधन हुआ हाल फिलहाल में, किस फील्ड से संबंधित थे? ये कास्टिंग डायरेक्टर थे, ठीक है। गॉफ्री जॉनसन जो है एक रिनाउंड कास्टिंग डायरेक्टर थे जिनका हाल फिलहाल में निधन हुआ है, ठीक है। एट the age of 91 इनका जन्म न्यूयॉर्क सिटी में हुआ था 23 जून 1930 में। और इसके अलावा कुछ और मे भी आपसे क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे इनका इन्होंने जो बीए करी थी वो कहाँ से, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया से, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया से इन्होंने जो है बीए करी थी। और इन्होंने बहुत सारे फेमस व्यक्ति हैं, डेविड मैरिक, ठीक है, डेविड मैरिक के साथ कास्टिंग डायरेक्टर और भी बहुत प्रसिद्ध है, उनके साथ भी काम किया है। तो बस ध्यान रखिएगा कि इनका जो निधन है कौन से वर्ष में हुआ, ठीक है, और कौन सी एज में हुआ, ये सब क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, किस फील्ड से संबंधित है। देखिए महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट आई है, किसकी? Economic intelligence unit of London. इनके अकॉर्डिंग कौन सा शहर है जो वर्ल्ड मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है? तो इस बार का वर्ल्ड मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी बीस इक्कीस का है टेल अवीव। देखिए ये इजरायली सिटी है, ठीक है। टेल अवीव जो है ये वर्ल्ड मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी है to live according to Economist Intelligence Unit. तो ये एक इजरायली सिटी है जो कि इस बार जो है, अगर अगर हम कंपेयर करें लास्ट ईयर का 2020 का रिपोर्ट, तो इस बार ये अप पे आया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, है ना। तो और सेकंड नंबर पे इस बार जो है सिंगापुर है सेकंड नंबर पे, उसके बाद ज्यूरिख, ठीक है, आप सभी जानते हैं, एंड हांगकांग, न्यूयॉर्क, ये सब जो है उसके नेक्स्ट टू नेक्स्ट है, ध्यान रखिएगा। लेकिन टॉप सिटी का नाम आपसे क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन, ठीक है, मैगलेना एंडरसन जो है ये फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है किस देश की? तो स्वीडन की ये फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है। बस इस इस टॉपिक में से दो ही क्वेश्चन आ सकते हैं। देखिए पहली बात, पहली बार ऐसा हुआ है कि स्वीडन में ज़्यादा जो है फीमेल मेजोरिटी कैबिनेट बना है और पहली बार फीमेल जो है प्राइम मिनिस्टर बनी है, तो उनका डायरेक्ट नाम ही पूछा जा सकता है कि जो स्वीडिश प्राइम मिनिस्टर अब कौन है, मैगलेना एंडरसन है। और उनके द्वारा जो कैबिनेट बना गया उसमें पहली बार एक फर्स्ट ट्रांसजेंडर पर्सन को जो है मिनिस्ट्री सौंपी गई है, उनका नाम है लेना एलेक्सन। तो इन पे भी क्वेश्चन आ सकता है। अगर देखा जाए लेना एक्सन पे क्वेश्चन अगर आए, 51 ईयर एज इनकी है, ठीक है, तो क्वेश्चन आ सकता है। ये बोर्न एज अ मैन था, उसके बाद इनका ट्रांस ट्रांसिशन हुआ था 1990 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चलिए देखिए एक्टर संजय दत्त जो हैं इनको हाल फिलहाल में ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया किस स्टेट का? तो अरुणाचल प्रदेश का ब्रांड एम्बेसडर इन्हें बनाया गया है। आप सभी जानते हैं बॉलीवुड एक्टर हैं। देखिए अभी हाल फिलहाल में अरुणाचल प्रदेश में 50 ईयर ऑफ सेलिब्रेशन हुआ है, इसी के इसी के टाइम पर, इसी ड्यूरेशन पर जो है संजय दत्त जी को जो है इस स्टेट का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया, सो that कि स्टेट की जो यूनिकनेस है उसको हाईलाइट किया जा सके, ठीक है। अगर हिस्टोरिकली देखा जाए तो नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर जो एजेंसी था एन ई एफ ए, उसको बाद में अरुणाचल प्रदेश को घोषित किया गया था, ठीक है, यूनियन टेरिटरी के रूप में जनवरी 20 1972 में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संजय दत्त जी के साथ साथ जो है एक अवार्ड विनिंग जो फिल्म मेकर है राहुल मित्रा, इनको भी ब्रांड एडवाइजर घोषित किया गया अरुणाचल प्रदेश का। क्वेश्चन इस पे भी आ सकता है। चलिए देखिए आज के क्विक पॉइंट। हाल फिलहाल में पतलपानी जो रेलवे स्टेशन है कौन सी स्टेट का है जिसका रीनेम किया है और तनत्या मामा रेलवे स्टेशन घोषित किया गया इनका नाम? तो मध्य प्रदेश का ये रेलवे स्टेशन है, बस नाम चेंज किया गया, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अभी हाल फिलहाल में sustainable development global urban index आया नीति आयोग के द्वारा, इसमें टॉप सिटी कौन सा रहा? तो शिमला टॉप सिटी रहा, ठीक है। फ्यूचर सोल्जर मॉडर्नाइजेशन प्लान किसके द्वारा लाया गया? यूके के द्वारा लाया गया। चलिए, मैंने कल आपसे एक सवाल पूछा था, कौन सी ऐसी दो रिवर हैं जो कि एमर्ज होती हैं अमरकंटक प्लेट्यू से और डिफरेंट डायरेक्शन में जाती है। सभी का आंसर सही है, हर्ष आनंद का आंसर बिल्कुल करेक्ट, नर्मदा एंड सोन नदी। आज का सवाल बहुत महत्वपूर्ण सीएचएसएल का सवाल है, आमिर खुसरो जो है ये डिस्पल थे किसके? तो आप डिटेल फॉर्म में बता सकते हैं किसके डिस्पल थे, कमेंट बॉक्स पे आप जरूर आंसर दें। और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy सोडा, आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। और मेरी फ्री क्लासेस आपके लिए अवेलेबल है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, आप सीधा टेलीग्राम चैनल एक्सेस करें aman sir wifistudy. इसमें आपको बहुत सारी फ्री क्लासेस मिलने वाली है और एक यूनिक क्लास आज थ्री पी एम पे आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, ज़रूर देखिएगा। बाकी आपके लिए कोर्सेज अवेलेबल हैं, जब भी आप डिटेल फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं तो आपको कोर्सेज एक्सेस करने चाहिए। देखिए, इसका लिंक मैंने प्लस सब्सक्रिप्शन के नाम से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पे ssc का गोल सिलेक्ट करते हैं तो आप ssc का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए एक रेफर कोड यूज़ करें लाइव अमन, जिससे आपकी फ़ीस कम होकर इतनी हो जाएगी। यूटिलाइज करिए इस अपॉर्चुनिटी को। एक प्लस कोर्स में आप सब कुछ पढ़ सकते हैं डिटेल फॉर्म में, सारे टीचर, सारे सब्जेक्ट, सब कुछ अवेलेबल होता है और सबसे कम फीस आपको live Aman refer code use करके मिल सकते हैं। तो यूटिलाइज करें, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.